डार्लिंग Prabhas की Kalki को इनबॉक्स पर रिलीज़ होने में केवल सत्रह दिन का टाइम बाकी और दोस्तों फिल्म का ट्रेलर आपको 10 जून को देखने को मिलने वाला है। केवल कुछ ही घंटों के बाद फिल्म का ट्रेलर जो है बड़े पर्दे पर आपको देखने को मिलेगा। Kalki ने बॉक्स पर रिलीज़ होते ही तबाही मचा दिया है। दोस्तों इस फिल्म का प्रमोशन भी आउटस्टैंडिंग किया जा रहा है, बहुत दमदार तरीके से किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा नॉर्थ इंडिया में Kalki का हाइप बहुत ही ज़्यादा कम है। फिल्म के मेकर को ट्रेलर रिलीज़ करने के बाद बहुत दमदार तरीके से, तगड़े तरीके से फिल्म का प्रमोशन करना पड़ेगा, तभी जाके ये फिल्म जो है नॉर्थ इंडिया में तबाही तोड़ कमाई करेगी। दोस्तों हो सकता है ये फिल्म हिंदी बेल्ट में 300 से लेकर 400 या मे बी 500 करोड़ का क्लब इन्वेंट करे। अगर फिल्म का ट्रेलर अच्छा निकलता है, पब्लिक को ट्रेलर पसंद आता है, तो ये फिल्म बॉक्स पे फाड़ के रख देगी। बुक माई शो पे दोस्तों अभी फिल्म को रिलीज़ होने में जब 20 दिन का टाइम बाकी था, बुक माई शो पे दो लाख सत्तर हज़ार लोग Kalki के Advance Booking को लेकर एक्साइटेड है। और अल्लू अर्जुन की पुष्पा टू को बुक माई शो पे Advance Booking को लेकर दो लाख पैंतीस हज़ार अभी से लोग इंटरेस्टेड हैं। अगर बात करें Kalki दोस्तों अभी भी नंबर वन पे जा रही है। Kalki का हाइप कहीं ना कहीं पुष्पा टू का मुकाबला हमको करता हुआ नजर आ रहा है और दोनों मूवीज बॉक्स पे रिकॉर्ड तोड़ कमाई करने के लिए रेडी हैं। पुष्पा टू बड़े स्केल की फिल्म है, जबकि पुष्पा टू का जो बजट है वो 500 करोड़ का बजट है, जबकि Prabhas की Kalki का जो बजट है वो 600 करोड़ का बजट है। दोस्तों आपको पता है Prabhas जो है उनकी मूवीज़ का हमेशा जो बजट होता है वो पूरे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में सबसे बड़े सुपरस्टार हैं। उनकी मूवीज़ का जो बजट होता है वो सभी सुपरस्टार की मूवीज़ से दुगना होता है। पुष्पा टू का 500 करोड़ का बजट, Kalki का 600 करोड़ का है, बड़े मियाँ छोटे मियाँ का 350 करोड़ का था। वहीं पे अगर बात करें कंगुवा का 300 से लेकर 350 करोड़ का बजट है, डेविड पार्ट वन का 300 करोड़ का बजट है, जबकि वेलकम टू द जंगल का भी 300 करोड़ का बजट है। तो दोस्तों बहुत बड़े बजट वाली मूवीज़ भी होती हैं, लेकिन Kalki जितना बड़ा बजट किसी फिल्म का आज तक नहीं है, ना कोई रहेगा। रिलीजिंग के टाइम तक जो Kalki का बजट होगा वो 650 करोड़ से लेकर 700 करोड़ तक भी जा सकता है, क्योंकि फिल्म के प्रमोशन में भी फिल्म के मेकर ने पूरे 100 करोड़ का खर्चा करने वाली हैं, जहां पे 30 से 40 करोड़ का खर्चा हो चुका है। ट्रेलर रिलीज़ होने के बाद बाकी से 40 से 50 करोड़ फूके जाएंगे फिल्म का बड़े पर्दे पर प्रमोशन करने के लिए, ताकि ये फिल्म बॉक्स पे अच्छी कमाई कर पाए। अगर बात करें ये फिल्म पहले दिन कितना ओपनिंग ले सकती है, दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग Prabhas डार्लिंग के डायन फैंस हो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखेगा। दोस्तों अगर बात करें अब तक पैन इंडिया फिल्म में जितनी भी बड़ी बड़ी मूवीज़ रिलीज हुई हैं, जिनके पहले दिन का वर्ल्ड ओपनिंग कलेक्शन काफ़ी दमदार रहा। जूनियर एनटीआर और रामचरण की ट्रिपल आर मूवी ने पहले दिन ही पूरी दुनिया में 223 करोड़ की कमाई करके हिस्ट्री का सबसे बड़ा रिकॉर्ड कायम किया है, जिसको आज तक कोई नहीं तोड़ पाया। बाहुबली टू ने पहले दिन पूरी दुनिया में वर्ल्ड बॉक्स पे 214 करोड़ की ओपनिंग ली थी, जबकि सलार ने पहले दिन वर्ल्ड बॉक्स पे 178 करोड़ की ओपनिंग लेके के जी एफ चैप्टर टू का पहले दिन का एक सौ पैंसठ करोड़ का वर्ल्ड ओपनिंग डेज का रिकॉर्ड तोड़ दिया। और थलापति विजय की लियो मूवी का 148 करोड़ का रिकॉर्ड सलार ने तोड़ा था। Prabhas के पास अब तक दो हाईएस्ट ओपनिंग मूवीज़ का रिकॉर्ड है। तो जबकि अगर बात करें जितने बड़े स्केल की Kalki फिल्म है, हालांकि सलार का बजट केवल 300 करोड़ का था, सलार ने 300 करोड़ के बजट के साथ 178 करोड़ की ओपनिंग ले ली थी।
डंकी के साथ क्लैश करने के साथ भी अगर डंकी का क्लैश सलार के साथ ना होता तो सलार पहले दिन कम से कम 220-30 करोड़ के आंकड़े को आराम से टच कर सकती थी। लेकिन अगर बात करें यहाँ पे Kalki का हमको क्या रिस्पांस मिलेगा, Kalki कितनी ओपनिंग लेगी, जिस तरह की हमको रिपोर्ट मिल रही है फिल्म का ट्रेलर काफ़ी अच्छा रहने वाला है और फिल्म का ट्रेलर पब्लिक को पसंद अगर आ जाता है, फिल्म की Advance Booking ताबड़तोड़ होती है तो फिल्म पहले दिन इंडिया में ही 100 से लेके 110-20 करोड़ के आंकड़े को टच कर सकती है। इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 150 करोड़ तक भी जा सकता है। Kalki पहले दिन ओवरसीज मार्केट में 30-40 करोड़ का धंधा आराम से करेगी। तो इसी हिसाब से Kalki का कम से कम इंडियन कलेक्शन 180 करोड़ 160-70 तक रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 210-20 तक भी जा सकता है। ये Kalki का पहले दिन का बॉक्स प्रोडक्शन कलेक्शन है। अगर बात करें हिंदी में के जी एफ चैप्टर टू ने लाइफ टाइम 435 करोड़ का धंधा करा था। बाहुबली टू ने 525 करोड़ की कमाई करी थी। साउथ का जो मूवीज़ हैं पोस्ट पेंडिंग, जबकि के जी एफ चैप्टर टू ने चार सौ चौंतीस करोड़ की कमाई करी थी। ट्रिपल आर मूवी ने हिंदी बेल्ट में दो सौ चौहत्तर करोड़ का धंधा किया था। सलार पार्ट वन ने एक सौ तिरपन करोड़ की कमाई करी थी, जबकि पुष्पा द राइस ने पुष्पा पार्ट वन ने इंडियन बॉक्स पे 108 करोड़ की कमाई करी थी। क्या Kalki मूवी लाइफ टाइम इंडिया में 300 करोड़ का धंधा करेगी, 400 करोड़ का करेगी या फिर 500 करोड़ का करके के जी एफ चैप्टर का 534 करोड़ का रिकॉर्ड तोड़ेगी, बाहुबली टू का 525 करोड़ का रिकॉर्ड तोड़ेगी, एनिमल का 510 करोड़ का रिकॉर्ड तोड़ेगी, गदर टू का 528 करोड़ का रिकॉर्ड तोड़ेगी या फिर जवान का 543 करोड़ का हिंदी बेल्ट में Kalki रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या नहीं तोड़ पाएगी? आपका जो भी ओपिनियन होगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मैं आपको मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सी यू सून।